Guest posting यानी किसी के यहाँ गेस्ट बनकर कुछ ब्लॉग पोस्ट करना या कुछ आर्टिकल पोस्ट करना या फिर कोई कंटेंट पोस्ट करना। तो Guest Posting एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है ऑफ पेज SEO का। सो, किस तरह से आप Guest Posting करके अपनी वेबसाइट के SEO को और भी इम्प्रूव कर सकते हैं, ये जानेंगे हम आज की इस एक video में। तो चलिए फिर video को शुरू करते हैं। Hello everyone, I Harmeet welcome you all on WsCube Tech channel. So जैसा मैंने बताया, आज हम बात करने वाले हैं Guest Posting या guest blogging, आप इसे कह लीजिए। तो ये क्या होता है, ये सारी चीज़ें हम समझेंगे। तो अभी हमारा ये off page SEO की ये सीरीज चल रही है, कंप्लीट SEO का कोर्स चल रहा है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आपको playlist का लिंक मिल जाएगा, एक भी video आपको मिस नहीं करनी है। Link building strategies हम डिस्कस कर रहे हैं, off page SEO की स्ट्रैटेजीज डिस्कस कर रहे हैं, तो उसमें Guest Posting हमारा एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। तो Guest Posting जैसा नाम से ही पता चल रहा है कि एक गेस्ट की तरह, एक इनवाइटी की तरह आप किसी ब्लॉगिंग वेबसाइट पर या किसी के ब्लॉग पर या किसी की वेबसाइट पर कुछ ना कुछ आर्टिकल या कुछ कंटेंट आप पोस्ट करेंगे, ठीक है। अब इसमें आपको क्या फायदा होगा कि ऑब्वियस सी बात है, हमने off page SEO में क्या समझा था कि अपनी वेबसाइट के बाहर जाकर अपनी वेबसाइट की पॉपुलैरिटी करना, अपनी वेबसाइट का नाम करना, अपनी वेबसाइट के ज़्यादा से ज़्यादा लिंक बिल्ड करना। लेकिन अभी जैसे मैंने आपको बताया कि हमें लिंक बिल्ड करने पर ध्यान नहीं देना है, बल्कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड करने पर ध्यान देना है। तो सबसे पहले ये बात कर लेते हैं कि ये जो Guest Posting है इसको और किस किस नामों से जाना जाता है, क्योंकि हो सकता है कि आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो कि कहीं पर guest post ये वर्ड ना हो। तो देखिए क्या क्या हो सकता है कि राइट फॉर अस, हमारे लिए लिखिए, हमारे लिए कुछ कंटेंट पोस्ट कीजिए, contribute, guest post, guest contribution, editorial guidelines, contribution post, submit a post, submit a article. तो इस तरह के भी आपको कुछ वर्ड्स देखने को मिल सकते हैं जिसका मतलब यही होगा Guest Posting. तो अब यहाँ पर Guest Posting करते टाइम जो कुछ चीजें आपको ध्यान रखनी है, सबसे पहला जैसा मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ, Link Building. ज्यादा से ज्यादा अपनी वेबसाइट का नाम देने पर फोकस नहीं करना है, ज्यादा से ज्यादा अपनी वेबसाइट के लिंक बनाने पर फोकस नहीं करना है, बल्कि यही फोकस करना है कि कंटेंट हम अच्छे से अच्छा दें और फिर जो हमारा नेक्स्ट प्रायोरिटी होगी वो होगा कि उस कंटेंट में कैसे हम अपनी वेबसाइट को या अपनी वेब पेज के किसी लिंक को हम रिलेट कर सकते हैं। फिर वो रिलेशन बिठा के वहां पे अपने कंटेंट को कुछ इस तरह से पुट करना कि एक विजिटर के लिए, उस ब्लॉगिंग वेबसाइट के ओनर के लिए और वहां उस वेबसाइट पर जितनी भी ऑडियंस आएगी उसके लिए वो जो आपने कंटेंट पोस्ट किया है वो कहीं ना कहीं वैल्यूएबल हो। और यही हमें करना है, ज्यादा से ज्यादा वैल्यू देनी है हमारी ऑडियंस को, जिससे वो हमारी वेबसाइट के बारे में जाने, जिससे वो हमारे बारे में जाने, हमारे कंटेंट पढ़कर ही, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले चलते हैं ब्राउजर पर और देखते हैं कि ये जो Guest Posting वेबसाइट होती है इसको हम कैसे ढूंढ सकते हैं, क्योंकि पहला जो टास्क यही रहेगा कि अच्छी वेबसाइट्स ढूंढना, अच्छे ऐसे प्लेटफॉर्म्स ढूंढना जहां पर आप एक गेस्ट की तरह पोस्ट कर सकते हैं या फिर गेस्ट की तरह कोई ब्लॉग को पोस्ट कर सकते हैं। तो देखिए इसके लिए मैं आपको कुछ तरीके बताना चाहूंगी। सबसे पहला ये कि जो आपका जो भी आप ब्लॉग पोस्ट करेंगे किसी की भी वेबसाइट पर हम ब्लॉग पोस्ट कर रहे हैं, उसका मेन मोटिव हमारा क्या है, मतलब ठीक है हमें अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करवाना है, लेकिन जो मेन मोटिव वही है कि हमारी जो वेबसाइट है, हमारी जो सर्विस है, हमारी जो बिजनेस है, उससे रिलेटेड कंटेंट पोस्ट करना और वहां से हमारी ऑडियंस को लेकर आना हमारी वेबसाइट पर, ठीक है। तो अब यहाँ पर सबसे पहले हमें अपने नीश का ऐसी वेबसाइट ढूंढना जो कि हमारी नीश से रिलेटेड है, जो कि जिस भी टाइप की सर्विस, जिस भी टाइप के बिजनेस में हम डील कर रहे हैं, वहां पर उस वेबसाइट पर हम रिलेवेंट कंटेंट पोस्ट कर पाए। क्योंकि अगर रिलेवेंसी नहीं है तो बैकलिंक्स बनाने का, ऑफ पेज SEO करने का कोई भी मतलब नहीं रह जाता। आज के टाइम में ये सब जीरो हो जाएगा अगर रिलेवेंसी नहीं है। तो इसीलिए सबसे पहले रिलेवेंसी हम पहचानेंगे। तो दो तीन आइडियाज मैं आपको दे रही हूँ। जैसे एक हम ट्रैवल ब्लॉग्स की बात कर लेंगे कि अगर मान लीजिए टूर्स एंड ट्रैवल से रिलेटेड आपका बिजनेस है, कैब से रिलेटेड आपका बिजनेस है, कुछ ऐसा ट्रैवल सर्विस से रिलेटेड आप कुछ प्रोवाइड कराते हो, तो होटल्स इंडस्ट्री से रिलेटेड आपका कुछ बिजनेस है, तो आपके लिए मैं कुछ आइडियाज बता दूंगी। उसके अलावा दूसरा हम जो आइडिया ले लेंगे वो हम ले लेंगे एजुकेशन रिलेटेड, या तो आपका स्कूल एजुकेशन रिलेटेड या कॉलेज एजुकेशन रिलेटेड या कोई स्किल एजुकेशन रिलेटेड कुछ आपका इस तरह का जॉनर है, तो आप मतलब कैसे उनका ढूंढ पाएंगे। ऐसे हम तीन चार आइडियाज इस वीडियो में मैं कवर करने की कोशिश करूंगी। बाकी आप मुझे कमेंट सेक्शन में अपने कुछ ऐसे बिजनेस आइडियाज बता सकते हो, तो मैं आपको कुछ सजेशंस दे दूंगी कि ऐसे इस तरह का अगर आपका बिजनेस है तो किस तरह की ब्लॉगिंग वेबसाइट आपको ढूंढनी चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ट्रैवल की। तो देखिए अगर मेरा ट्रैवल रिलेटेड बिजनेस है तो ऑब्वियसली मैं ऐसी वेबसाइट पर पोस्टिंग करना चाहूंगी जहां पर ट्रैवल से रिलेटेड या टूर से रिलेटेड या कुछ हॉस्पिटैलिटी सेक्टर से रिलेटेड जो लोग हैं वो वहां पर आ, कुछ ब्लॉग्स पढ़ते हैं, आर्टिकल्स पढ़ते हैं, ठीक है। तो इसके लिए मैं आपको सिंपल एक ट्रिक बताना चाहूंगी। तो अब देखिए मैं सबसे पहले जो हेल्प लेने वाली हूँ ना वो मैं गूगल की ही, गूगल सर्च की ही लेने वाली हूँ। तो जैसे मैं यहाँ पर आ, सिंपली टाइप कर रही हूँ जैसे guest post, ठीक है। फिर ऐसे में ना हमने जो मैंने आपको सारे अभी नाम बताए हैं वो भी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो। और मैं यहाँ पर डबल एस्ट्रिक लगाकर और यहाँ पर फॉर एग्जांपल जैसे मैंने बोला ट्रैवल, तो मैं ट्रैवल इस तरह से टाइप करूंगी। अब होगा क्या ट्रैवल यहाँ पर टाइप करने से कि मेरे को ऐसी वेबसाइट चाहिए जो कि guest post जहां पर मैं कर सकूं और उसमें ट्रैवल वर्ड आना मैंडेटरी है, ठीक है। तो अब देखिए जैसे आपको कई सारे यहाँ पर वेबसाइट्स मिल रही हैं, जैसे कि आप देखेंगे तो submit a guest post travel blog, तो यहाँ से देखिए मुझे आइडिया मिल रहे हैं। ये तो बाकी कुछ ये लिस्टिंग वाली साइट्स हैं जैसे 200 plus travel guest blogging site list है। तो अब यहाँ पर ये जो डबल एस्ट्रिक लगाया है ना, इसका मतलब ये हो गया कि ट्रैवल वर्ड आना जरूरी है, मतलब जो भी मेरे को रिजल्ट मिले उसमें ट्रैवल वर्ड जरूर हो। तो ट्रैवल आप ऐड कर सकते हैं, होटल्स आप ऐड कर सकते हैं, that up to you. Guest post अभी हमने किया तो हम जैसे guest blogging मैं यहाँ पर टाइप कर देती हूँ, तो guest blogging भी इसे बोला जाता है।
ओके, सो गेस्ट ब्लॉग लिख देते हैं एक बार और देखते हैं कि मुझे तो अगेन यहाँ पे कुछ हमारे रिजल्ट्स आ रहे हैं। अब जैसे हमने यहाँ पर ये ट्रैवल वाला जॉनरे को थोड़ा सा एक्सप्लोर किया, वैसे ही हम अब और भी जो हमारे नीचे हैं वो आप यहाँ पर जैसे ये एस्ट्रिक के बीच में डाल सकते हो। उसी के साथ ही जो मैंने कीवर्ड रिसर्च के टाइम में आपको जो जॉनरे बताया था that was cleaning, house cleaning से रिलेटेड हमने एक कीवर्ड रिसर्च की थी एक बिजनेस की जो कि दिल्ली में हाउस क्लीनिंग सर्विसेज प्रोवाइड करवाती है, ठीक है। अ, ये मैं इसलिए डिफरेंट डिफरेंट तरीके के आइडियाज़ आपके साथ शेयर कर रही हूँ जिससे कि आपको हर तरह के बिजनेस का थोड़ा सा नॉलेज हो, नॉट जस्ट कुछ स्पेसिफिक टाइप्स के। सो, जैसे अब मैंने क्लीनिंग भी टाइप किया ना तो भी आपको काफ़ी सारे यहाँ पर मिल जाएंगे, जैसे कि आप होम क्लीनिंग ब्लॉग देख लीजिए, जेनिटोरियल मैनेजर देख लीजिए, जेनिटर बेसिकली उस पर्सन को बोला जाता है जो एक बिल्डिंग की देखरेख करता है, ठीक है। सो गेट क्लीनिंग क्लिक्स देख लीजिए। तो यहाँ पर मतलब काफ़ी सारे आइडियाज़ आपको मिल जाएंगे। जैसे अब ये एक साइट है तो मैं इसको यहाँ पर ओपन कर लेती हूँ, एक और मैं साइट को यहाँ पर ओपन कर लेती हूँ, ठीक है। और जो मेरे को कुछ अच्छी साइट्स मिल रही हैं उनको मैं ओपन कर लेती हूँ और इन सब का जो है डी ए पी ए हम एक बार चेक कर लेंगे और उसी अकॉर्डिंग हम जज करेंगे कि किस साइट पर हमें ब्लॉग लिखना चाहिए। ओके, सो जैसे यहाँ पर ये सबमिट अ guest post है तो हम इनको कैसे कर सकते हैं। अब देखिए इन सब का मैंने डी ए पी ए चेक कर लिया और मेरे को ट्रैवल वाली में तो ये वाली साइट मेरे को समझ में आई। वैसे आपको और भी रिसर्च करनी है, अभी सिर्फ मैं आपको वीडियो बनाने के लिए सिर्फ मैं आपको आइडियाज़ बता रही हूँ, आपको और रिसर्च करनी है। एक दिन आपको सिर्फ इसी चीज़ पर देना है कि आपके बेसिकली कि किस साइट्स पर आप अपना ब्लॉग जो है पोस्ट करेंगे एज अ गेस्ट, ठीक है। तो मैं एग्जांपल ले रही हूँ कि जैसे ये दो साइट जो है मैंने चूज कर ली हैं। अब सवाल आता है कि जो भी आपने फाइनलाइज किया है कि आखिर उनमें हम ब्लॉग पोस्ट करेंगे कैसे। कुछ साइट्स होती हैं जहां पर सिंपली सबमिट का ऑप्शन आता है, सिंपली आप ब्लॉग लिखेंगे, अपने अकॉर्डिंग उसे एडिट करेंगे और पोस्ट कर देंगे, फिर वो रिव्यू होगा और अगर उनको अच्छा लगेगा तो वो पोस्ट जो है विजिबल हो जाएगा। दूसरा तरीका होता है कि आप उन लोगों को मेल करते हो, मेल अपना ब्लॉग करते हो और आप उनको बोलते हो कि आप इसको सबमिट कराइए। अब जैसे ये वाली साइट है, इसमें देखते हैं ये जो क्लीनिंग वाली है, यहाँ पर इनको क्या चाहिए, एक ओरिजिनल आर्टिकल चाहिए, उसके अलावा रिसोर्स सेक्शन भी आपको मिलेगा कि आखिर ये हमने लिया कहाँ से है, तो यहाँ पर आप अपनी वेबसाइट का लिंक या रेफरेंस दे सकते हो, ठीक है। उसके अलावा अगर इमेजेस ऐड कर रहे हो तो फ्री स्टॉक फोटो होनी चाहिए। और यहाँ पर आप देखेंगे तो ये बोल रहे हैं send us an email for price and guest post submission discussion. अब यहाँ पर मुझे एक चीज़ समझ में आ रही है कि ये कहीं ना कहीं जब मैं इनको मेल करूंगी मेरा ब्लॉग लिख के, तो ये उसके लिए मुझसे मुझे कुछ मतलब पैसा देना पड़ेगा, तो दिस इज़ नॉट फ्री. तो ये साइट तो मेरे यहाँ चली जाती है, लेकिन अगेन अगर आपको लगता है कि थोड़ा बहुत बजट है आपके क्लाइंट का तो आप इसके साथ डिस्कशन कर सकते हैं, ठीक है। और बेसिकली सबसे पहले इसका डीएपी अगर बहुत ज़्यादा हाई है तो आप कंसिडर कर सकते हैं पे करना, अदरवाइज बहुत सारी फ्री साइट्स मिल जाएंगी। तो इसको मैं अपनी लिस्ट से हटा देती हूँ। तो उसी के साथ ही ये साइट का अगर मैं एक बार देखती हूँ तो यहाँ पर जो रिक्वायरमेंट है यहाँ पर दी हुई है, लाइक 1500 वर्ड्स में होना चाहिए, सब हेडिंग होनी चाहिए, हेडिंग होनी चाहिए, तो ये इसको आप पढ़ सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर ये क्लियरली बोल रहे हैं कि जितने भी जो पोस्ट आप होंगे उसमें एक ब्लॉगर का बायो होगा और लिंक टू योर साइट होगा। मतलब ये अच्छी बात है, ये पहले ही हमें बता रहे हैं कि हम आपकी वेबसाइट का जो लिंक है वो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, ठीक है जी।
उसी के साथ ही यहाँ पर आपको ये लिस्ट ऑफ टॉपिक्स दे रखी है और सबसे नीचे आपको इनको ईमेल करना होगा। मैसेज आपको डायरेक्टली यहाँ पर नहीं लिखना है अपना पूरा ब्लॉग पोस्ट, बस आप ये लिख दीजिए that I want to write for your website, I want to post a guest blog to your website and reply me for the further discussion. और इस ब्लॉग का मैंने पढ़ा है जितना भी मतलब इस साइट का, तो ये मतलब कंप्लीटली फ्री मुझे लग रहा है, बट स्टिल एक बार आप मेल करके चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सबमिट करना है। अब इस तरह से आप सबमिशन कर सकते हैं। तो थोड़ी सी बस मेहनत आपको करनी पड़ेगी, लेकिन जैसे मैं हमेशा कहती हूँ क्वालिटी पे फोकस करना है, ठीक है। तो अब सवाल आता है कि guest blogging किस तरह से ब्लॉग लिखें, किस तरह से कंटेंट हमारा होना चाहिए। अब ये देखिए यहाँ पर वर्ड पर मैंने एक ब्लॉग लिखा हुआ है, ठीक है, आप देख सकते हैं इसको। बहुत ही सिंपल सा ब्लॉग है, इसका जो टाइटल है वो है best places to visit in Europe. अब जब भी आप कुछ guest posting के लिए या फिर जनरली भी जब हम ब्लॉग लिखें तो इसको एक बार चेक कर लीजिए। बहुत ही अच्छी तरीके से पैराग्राफ्स में काफ़ी सब हेडिंग्स के साथ में ये होना चाहिए। और सबसे मेन जो हमारा एजेंडा है कि हम इन ब्लॉग को पोस्ट करते टाइम हमारे लिंक्स अटैच करेंगे, तो उसके लिए भी ऑलरेडी चीज़ें यहाँ पर आप अंडरलाइन कर सकते हैं और यहाँ पर जो है लिंक अटैच कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करती हूँ, जैसे सबमिट करने से पहले मैं यहाँ पर कोई लिंक अटैच कर देती हूँ, ठीक है। अगर मान लीजिए एग्जाम्पल मैं सिर्फ ले रही हूँ, लेकिन जैसा मैंने आपको बताया कि यहाँ पर आपका रेलेवेंट पेज और रेलेवेंट आपकी साइट ही आनी चाहिए। तो देखिए ये इस तरह से आ गया। तो मान लीजिए अगर मेरी टूर पैकेजेस से रिलेटेड या ट्रैवल या टूरिज्म से रिलेटेड अगर मेरी कंपनी है, मेरा बिजनेस है, तो मैं उसकी साइट यहाँ पर डाल दूंगी। सो देखिए यहाँ पर आप देखिए check out also these places that you can explore with Europe tour packages. यहाँ पर मैं अपना वो वाला पेज डाल दूंगी जहां से आप बुकिंग कर सकते हैं या फिर जहां से आप इस तरह के पैकेजेस, इस तरह के टूर पैकेजेस आप खरीद सकते हैं या फिर उनके बारे में और जान सकते हैं, ठीक है। और ये जो हमारा है ये एक एग्जाम्पल यहाँ पर हो जाएगा। अब देखिए जो भी हमारा ब्लॉग जहाँ पर भी हमें guest posting करनी है वहां पर वो हमें लिमिट देते हैं, कुछ कहेंगे फिफ्टीन हंड्रेड वर्ड्स में होना चाहिए, थाउजेंड वर्ड्स में होना चाहिए। तो ये वाला जो ये नाइन हंड्रेड के आसपास वर्ड्स हैं, ठीक है। तो आप जैसे अब मैं आपको एग्जाम्पल बता देती हूँ, जैसे रीड राइट डॉट कॉम काफी इंपॉर्टेंट और काफी अच्छी साइट है ये guest posting के लिए, और इस पर ट्रैफिक भी बहुत ज्यादा है, प्लस इसका डी ए भी काफी अच्छा है, ठीक है। तो इन्होंने अपने इस वाले सेक्शन में कंट्रीब्यूटर गाइडलाइंस में इन्होंने पूरा लिख रखा है कि आखिर क्या-क्या चीजें इनको फोकस करनी है, क्या-क्या चीजें आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। अभी जैसे यहाँ पर ये बता रहे हैं we would like to have the post that range from thirteen hundred to three thousand words, ठीक है। तो थर्टीन हंड्रेड टू थ्री थाउजेंड वर्ड्स है, तो इसको हम थोड़ा सा इंक्रीज कर लेंगे या फिर इसमें एक दो पॉइंट्स और ऐड कर देंगे। जैसे कि अभी टोटल यहाँ पर मैंने जैसे सेवन प्लेसेस ऐड किए हैं, तो हम इनको टेन प्लेसेस कर देंगे, तो जिससे हमारी जो ब्लॉग पोस्ट है वो इस लिमिट तक पहुंच जाएगी जितना ये चाहते हैं, ठीक है। उसके अलावा साइटेशन, लिंक्स, रिलेशनशिप, ये देखो क्या बोल रहे हैं कि first two links every post to relevant internal read write content कि ये बोल रहे हैं कि पहले जो दो लिंक्स होंगे आपके उसमें वो हमारे ही यानी रीड राइट के ही लिंक्स के होंगे। उसके बाद में अगर आप मान लीजिए कोई थर्ड पार्टी का लिंक देना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए विकीपीडिया का मैं रेफरेंस देना चाहती हूँ, कोई स्टैट्स आपने कहीं से उठाया, कहीं डेटा उठाया, तो उसका भी आप लिंक दे सकते हैं और उसी के साथ साथ आप अपने लिंक्स भी अटैच कर सकते हैं अपनी वेबसाइट के, बस रिलेवेंसी वहां पर होनी चाहिए। तो यही यहाँ पर लिख रहे हैं, ठीक है। तो ये आप अच्छे से मतलब हर जो भी साइट पर आप पोस्ट करना चाहते हैं अच्छी साइट पर, वहां पर आपको इस तरह की गाइडलाइन दी जाती है। उसके अलावा आप देखेंगे तो फॉर्मेटिंग से रिलेटेड है यहाँ पर कि नंबर्स यहाँ पर लिखे हुए हैं, परसेंटेज है, डिजिट्स लिखा हुआ है, मतलब आप इसको अपने अकॉर्डिंग देख सकते हैं। उसके अलावा इमेजेस हैं, तो इमेजेस का भी यहाँ पर आपको साइज वगैरह दिया हुआ है कि अगर आप ब्लॉग लिखें तो उसमें इस तरह की इमेजेस होनी चाहिए। तो यहाँ पर आप थोड़ा सा एक आइडिया यहाँ से ले सकते हैं। और उसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट कि जब भी हम अपना यहाँ पर पोस्ट लिखेंगे तो हमें लिखना पड़ेगा, तो उसी के साथ में जो भी हमारा पोस्ट होगा उसके नीचे हमें ब्लॉगर प्रोफाइल भी देना पड़ेगा, यानी जिसने भी ये ब्लॉग लिखा है उसका प्रोफाइल, क्योंकि अल्टीमेटली हमें क्या करना है, हमें अपने बिजनेस की, हमें ब्रांड की, हमें प्रमोशन करना है। बस एक चीज मैं आपको रिकमेंड करूंगी कि ये जो guest posting आप करते हैं ये आपको अपने इंडिविजुअल नेम से करनी है, ना कि आपके फर्म के नेम से, आपके बिजनेस के नेम से, ठीक है। क्योंकि अल्टीमेटली ब्लॉगर क्या है, ब्लॉगर मतलब एक पर्सन जो कि लिख रहा है। तो यहाँ पर आप अपना जो नाम है या फिर आपके जो क्लाइंट है उनके नाम से आप ब्लॉगिंग कीजिए एंड फिर उसमें अपनी वेबसाइट का जो रेफरेंस है वो आप दीजिए, ठीक है। तो ब्लॉगर प्रोफाइल में नेम आ जाएगा, नेम के साथ साथ अपना आप डिस्क्रिप्शन डाल सकते हैं, डिस्क्रिप्शन के साथ में अपने जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं उनके लिंक्स डाल पाएंगे और फिर लास्ट में सबसे इंपॉर्टेंट that is हमारी वेबसाइट, ठीक है। सो ये चार चीजें तो आपको डेफिनेटली पुट करनी है। अब जो डिस्क्रिप्शन है उसमें जैसे मान लीजिए अब WsCube Tech के लिए मुझे एक ब्लॉग लिखना है, WsCube Tech की Brand Building के लिए मुझे, मैं उसको ऑफ पेज कर रही हूँ, तो यहाँ पे मैं अपने डिस्क्रिप्शन में डालूंगी that I am a digital marketing trainer in WsCube Tech। तो ना चाहते हुए भी जो मेरी डिस्क्रिप्शन है उसमें WsCube Tech का नाम आए, क्योंकि अल्टीमेटली हम क्या कर रहे हैं, हम अपनी वेबसाइट से बाहर निकल के अपनी वेबसाइट का प्रमोशन कर रहे हैं, तो जितना ज्यादा हम प्रमोशन कर पाए उतना बेटर होगा, ठीक है। तो ये चार चीजें तो आपको लाजमी डालनी है अपने ब्लॉगर प्रोफाइल में। इसके अलावा भी अगर आप कोई चीज ऐड करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। उसके अलावा जो कई सारी साइट्स होती हैं वहां पर आपको कुछ एग्जाम्पल्स भी मिल जाएंगे। तो जैसे ये वाली साइट है तो इसमें बोला हुआ है कि फॉलो अस एवरीवेयर। उसके अलावा ये बोल रहे हैं कि आपको जो ऑथर बायो और ऑथर प्रोफाइल में क्या लिखना है, तो देखिए यहाँ पर बायोग्राफिकल आपकी डेफिनेशन आप डाल सकते हो, अपने बारे में कुछ डाल सकते हो, ट्विटर प्रोफाइल अपनी डाल सकते हो, लिंक्डइन प्रोफाइल डाल सकते हो। उसके अलावा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म आपके कोई है, यूट्यूब है, इंस्टाग्राम है, फेसबुक है, वो आप दे सकते हो। उसके अलावा आपकी कोई पर्सनल या फिर अपनी कंपनी की वेबसाइट हो या कोई यूआरएल हो तो वो आप दे सकते हो।
और उसके अलावा अपनी एक प्रोफाइल फोटोग्राफ भी दे सकते हो, ठीक है, तो आपकी पिक्चर भी वहां पर लग जाएगी। ओके, सो ये यहाँ पर कुछ हर साइट में मोस्टली आपको साइट में अच्छी साइट्स में आपको इस तरह की इंफॉर्मेशन मिलेंगी कि आखिर हम किस तरह से आपको जो है ये ब्लॉग पोस्ट जो है सबमिट करना है, क्या उसकी गाइडलाइंस है, ठीक है। उसी के साथ ही जैसे आर पब्लिक पब्लिशिंग प्रोसेस है, तो आप यहाँ पर इधर अप्लाई करेंगे, जो हेयर वाला लिंक है, तो अप्लाई नाउ पर हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको ये जो पूरा फॉर्म है जिसमें आपका नेम पूछा जाएगा, फिर आपसे वर्ड फाइल मांग, मांगी जाएगी, आपका डॉक्यूमेंट मांगे जाएगा जिसमें हमारा ये वाला जो ब्लॉग है ये लिखा हुआ है। तो इसी के साथ में हम अपना ब्लॉगर प्रोफाइल यहाँ पर लिख को दे देंगे। अगर हमारा कंटेंट अच्छा है, हमारा कंटेंट ओरिजिनल है, तो ये लोग भी इवन, क्योंकि देखिए आप खुद ही सोचिए इनकी साइट है, अब इतने सारे ये ब्लॉग्स तो लिख नहीं पाएंगे एक दिन में, तो इसीलिए guest blogging इनके लिए भी हेल्पफुल रहती है और हमारे लिए इस तरह से हेल्पफुल रहती है कि एक अच्छी वेबसाइट जिसपे काफी अच्छा ट्रैफिक है उस पर हम अपना जो पोस्ट है वो सबमिट करवा रहे हैं। जैसे रीड राइट एक अच्छी वेबसाइट है, उसी तरह से बहुत सारी वेबसाइट्स आप ढूंढ सकते हैं, जैसे कि एक और भी आप चीज कर सकते हैं, जैसे गेस्ट ब्लॉग वेबसाइट है। अब इसमें ये है कि जैसा मैंने आपको बताया कि आपके नीश से रिलेटेड ही आपको साइट ढूंढनी है, तो यहाँ पर आपको काफी सारी साइट्स मिल जाएंगी, लेकिन उन सभी साइट्स पर आपको जाके देखना पड़ेगा कि आपका कंटेंट वहां पर रिलेवेंट प्रूव होगा या नहीं, जो ऑडियंस आपको चाहिए क्या वो उस पर्टिकुलर प्रोफाइल पर आएगी या नहीं। तो ये था हमारा guest posting. आई होप कुछ ना कुछ आपने जरूर सीखा होगा। इसी के साथ ही जो भी आप ब्लॉग पोस्ट करें बस उसका जो है डॉक्यूमेंटेशन जरूर करना, यानी जो भी उसका लिंक है वो अपनी एक्सेल शीट में जो हमने ऑफ पेज के लिए बनाई है उसमें जरूर शेयर करना, क्योंकि जो भी हम अल्टीमेटली काम कर रहे हैं उसका प्रूफ हमारे पास डेफिनेटली होना चाहिए। और again focus on quality not on quantity. आज जो मैंने इस वीडियो में आपको टिप्स बताई हैं उसमें हो सकता है कि आपको टाइम ज्यादा लगे, लेकिन जो भी आपका कंटेंट बनेगा वो क्वालिटी होगा, ओरिजिनल होगा, जेन्युइन होगा, और सबसे बड़ी बात वो एक्चुअल में कुछ वैल्यू क्रिएट करेगा आपकी वेबसाइट के लिए, क्योंकि बहुत ज्यादा एडवांस होता जा रहा है गूगल का एल्गोरिदम, गूगल का जो कॉन्सेप्ट है, काम करने का तरीका बहुत ज्यादा एडवांस होता जा रहा है। तो ऐसे में हम नहीं चाहेंगे कि हम किसी भी स्पैम का शिकार हों। सो आई होप वीडियो आपको अच्छी लगी हुई हो, एंड जो भी चीजें मैंने आपको बताई उनको बस ध्यान रखना, फॉलो करना, और आपको कोई नहीं रोक पाएगा आपकी वेबसाइट को रैंक करने के लिए। तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना and don't forget to subscribe WsCube Tech channel. Thank you.